नमस्कार, मैं हूं परवेश और आप देख रहे हैं द भारत खबर। आज चुनावी माहौल के बीच हम आपके लिए लेकर आए हैं एक दिलचस्प जानकारी। इसमें हम आपको बताएंगे कि देश की राजनीतिक पार्टियों की साल 2021-22 में कितने पैसों की कमाई हुई है, या यूं कहें कि पार्टियों ने पिछले एक साल में कितना चंदा बटोरा है। एक एक करके आपको बताएंगे कि BJP, कांग्रेस, Kejriwal की Aam Aadmi Party, Sapa, Baspa, TMC जैसी बड़ी राजनीतिक पार्टियों की जेबें कितनी गर्म है, किस पार्टी को कितनी फंडिंग हुई है। देश के आठ राष्ट्रीय दलों में से चार की आय व्यय रिपोर्ट निर्वाचन आयोग ने सार्वजनिक कर दी है। आइए सबसे पहले बात कर लेते हैं BJP की। भारतीय जनता पार्टी को पिछले साल भर में कांग्रेस के मुकाबले छह गुना ज्यादा चंदा मिला है। आयोग की रिपोर्ट के मुताबिक पिछले साल 2021-22 में केंद्र और कई राज्यों में सरकार चला रही भारतीय जनता पार्टी को 614 करोड़ तिरपन लाख रुपए चंदे के तौर पर मिले। चंदा बटोरने के मामले में BJP टॉप पर है। ये सभी आंकड़े बीस हजार रुपए से ज्यादा की धनराशि एक मुश्त देने वालों के मद में मिली है। आयोग को भेजी रिपोर्ट में राजनीतिक दल सिर्फ बीस हजार रुपए या इससे ज्यादा एकमुश्त चंदा देने वालों का ब्यौरा ही आयोग को भेजते हैं। इसमें व्यक्तिगत तौर पर बीस हजार रुपए से कम का योगदान करने वालों से मिली रकम की आय का ब्यौरा नहीं होता है। अब आपको बताते हैं कांग्रेस को कितनी फंडिंग हुई। साल 2021-22 की अवधि में कांग्रेस को सिर्फ पिचानवे करोड़ छियासी लाख रुपए मिले। निर्वाचन आयोग की ओर से जारी की गई रिपोर्ट के मुताबिक पश्चिम बंगाल में तृणमूल कांग्रेस को 43 लाख रुपए प्राप्त हुए। बंगाल में टीएमसी की प्रतिद्वंदी और केरल में सत्तारूढ़ भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी सीपीएम को 10 करोड़ 5 लाख रुपए का चंदा मिला। निर्वाचन आयोग ने अपनी रिपोर्ट में यह भी बताया है कि कॉरपोरेट के अलावा व्यक्तिगत चंदादाता या बीस हजार रुपए से अधिक के योगदान मिलने पर ही राजनीतिक दल अपनी वार्षिक रिपोर्ट में ब्यौरा देते हैं, क्योंकि इसके अलावा राजनीतिक दलों के पास निजी दाताओं और इलेक्टोरल ट्रस्ट में भी राजनीतिक दलों को पैसा मिलता है। उनका जिक्र इस रिपोर्ट में नहीं होता। जैसे बहुजन समाज पार्टी बीएसपी पिछले कई सालों से अपने ब्यौरे में यही लिखती रही है कि उनको बीस हजार या इससे ज्यादा रकम का चंदा एक भी व्यक्ति या कंपनी या फिर संस्थान से नहीं मिला। अब आपको बताते हैं चंदे के मामले में Arvind Kejriwal की पार्टी का क्या स्टेटस है। दिल्ली और पंजाब में सत्ता संभाल रही Aam Aadmi Party ने निर्वाचन आयोग को भेजे अपने आय व्यय के ब्यौरे में बताया है कि उसे वित्तीय वर्ष 2021-22 के दौरान 44 करोड़ चौवन लाख रुपए का चंदा मिला है। आपको बता दें कि राजनीतिक पार्टियों को कई तरह के मोटे खर्च होते हैं। पार्टियों का ज्यादातर पैसा खर्च चुनाव की कैंपेनिंग में ही होता है, इसलिए जिस पार्टी के पास फंडिंग ज्यादा है उसका प्रचार बाकियों के मुकाबले ज्यादा बड़े स्तर का होता है, जिससे चुनाव में काफी फायदा भी मिलता है। आप देख रहे थे द भारत खबर। अगर आपको हमारी ये रिपोर्ट पसंद आई तो लाइक कीजिए और अपनी राय हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएं। नमस्कार।